नौसेना या नेवी किसी भी देश के सुरक्षा कामों और कुछ हद तक फाइनेंशियल कामों को अंजाम देती है। ये किसी भी देश की समुद्री सेना होती है जिसका काम अपने देश की समुद्री सरहदों की हिफाजत करने के साथ साथ दुश्मन देशों पर युद्ध के समय हमला करना या हमले से देश का बचाव करना होता है। अब ये सेना कहाँ रहती है उसका हिसाब ऐसे लगा सकते हैं कि हर देश का समुद्र के अंदर कुछ किलोमीटर तक अधिकार क्षेत्र होता है, जिसमें उस देश की नौसेना उस क्षेत्र की रेख देख और सुरक्षा करती है। इसके अलावा अपने उस क्षेत्र से होने वाले व्यापार पर नजर भी रखती है। भारतीय सेना और पाकिस्तानी सेना का काम भी अपने अपने देश की समुद्री सीमा की सुरक्षा और देख रेख करने का है, जिसके लिए दोनों ही सेनाओं के पास रक्षा और हमले के लिए लड़ाकू जहाज, क्रूजर, डिस्ट्रॉयर और सैनिकों की टुकड़ियां होती हैं। लेकिन दोनों कितना दम रखती हैं वो भी एक सवाल है। तो ऐसे में चलिए देखते हैं दोनों को जरा गौर से। भारतीय नौसेना। भारतीय नौसेना की स्थापना पांच सितंबर सोलह सौ बारह को अंग्रेजों ने the honourable East India Company Marine के नाम से की थी, जिसका काम ब्रिटिश व्यापारियों के जहाजों की सुरक्षा करना था। बाद में इनका नाम बॉम्बे मरीन रखा गया और इसके बाद रॉयल इंडियन मरीन और फिर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के पहले इसका नाम रॉयल indian navy रखा गया। लेकिन छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत के गणतंत्र बनने के बाद इसके नाम के आगे से रॉयल हटाकर केवल indian navy या भारतीय नौसेना रखा गया, जिसका हेड ऑफिस नई दिल्ली में है। इसकी दो ऑपरेशन कमांड हैं, जिसमें पश्चिमी यानी कि वेस्टर्न नौसेना कमांड का हेड ऑफिस मुंबई के अरेबियन सी में है और पूर्वी कमांड यानी ईस्टर्न नौसेना कमांड का हेड ऑफिस विशाखापट्टनम के बे ऑफ बंगाल में है। और इसकी एक ट्रेनिंग कमांड भी है जो कि दक्षिणी कमांड नाम से केरल के कोचीन वाले अरेबियन सी में है। भारतीय नौसेना के कमांडर इन चीफ भारत का राष्ट्रपति होता है, जो कि इस समय द्रौपदी मुर्मू जी हैं और मौजूदा समय में नेवल स्टाफ के चीफ are Hari Kumar हैं। और भारतीय नौसेना के अलावा बाकी दोनों जल और थल सेनाओं पर कंट्रोल भारत सरकार रखती है। पाकिस्तानी नेवी। भारत के बाद अब बात करते हैं pakistan की। चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को pakistan को भारत से अलग कर दिया गया और इस तारीख को पाकिस्तानी नौसेना का स्थापना दिवस मनाया जाता है। आजादी के बाद रॉयल indian navy के शेयरों, इंस्ट्रूमेंट्स भारत और pakistan में दो एक के रेशियो में बांट दिया गया। pakistan navy का हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में है। भारत की तरह ही pakistan की नेवी का कमांडर इन चीफ pakistan का राष्ट्रपति होता है, जो कि इस समय आरिफ अलवी जी हैं और मौजूदा समय में नेवल स्टाफ के चीफ एडमिरल अमजद खान नियाज हैं। भारतीय नौसेना और पाकिस्तानी नौसेना के बीच power comparison.
भारत और pakistan की दुश्मनी किसी से भी छुपी नहीं हुई है। ये दोनों एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हैं और समय समय पर इनमें टकराव होता रहता है। इसके साथ ही हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में चीन भी भारत को घेरने के प्लान पर लगातार काम करता रहता है, जिसके कारण भारत अपनी नेवी की ताकत को लगातार बढ़ाता जा रहा है। pakistan और चीन को वक्त आने पर मुंह तोड़ जवाब देने और भारत की समुद्री सुरक्षा के लिए ही भारत लगातार नई नई टेक्नोलॉजी से लैस हथियारों को अपनी नौसेना के फ्लीट में शामिल करता जा रहा है। तो अब हम ये जानते हैं कि आखिर भारत के सामने नौसेना की ताकत के comparison में pakistan कहां ठहरता है। दो हज़ार बाईस की एक रिपोर्ट के हिसाब से दुनिया की सबसे ज्यादा शक्तिशाली नौसेनाओं में भारतीय नौसेना सातवें नंबर पर है, जबकि इस लिस्ट में pakistan navy अट्ठाईसवें नंबर पर है। एक रिपोर्ट के हिसाब से भारतीय नेवी के पास करीब डेढ़ सौ से ज्यादा शिप्स और submarines हैं, जबकि pakistan navy के पास करीब डेढ़ सौ शिप्स और पिचासी एयरक्राफ्ट्स की फ्लीट है। indian navy के पास इस समय सोलह submarines हैं, जिसमें से दो न्यूक्लियर submarines हैं, जबकि pakistan navy के पास आठ submarines हैं, जिसमें से दो अटैक करने वाली हैं। पाकिस्तानी नेवी के पास न्यूक्लियर submarines नहीं हैं। भारतीय नेवी के पास चौदह फ्राइगेट्स यानी लड़ाई करने वाले जहाज हैं, जबकि pakistan के पास इनकी संख्या दस के करीब है। भारतीय नेवी के पास तेईस कार्वेट यानी कि बंदूकों और हथियारों से लैस छोटे जहाज हैं, जबकि pakistan के पास छह कार्वेट हैं। भारतीय नेवी के पास करीब बारह डिस्ट्रॉयर्स यानी कि मिसाइल और हथियारों से लोडेड छोटे जहाज हैं, जबकि pakistan navy के पास इनकी संख्या दो है। भारतीय नेवी के पास करीब एक सौ चालीस पेट्रोल क्राफ्ट हैं, जबकि pakistan navy के पास इनकी संख्या अड़तालीस है। भारत के पास इस वक्त एक aircraft carrier है जिसका नाम I N S Vikramaditya है, जबकि pakistan के पास एक भी नहीं है। भारतीय नेवी के पास करीब छत्तीस naval air combat fighter jet हैं, जबकि pakistan के पास इनकी संख्या भी शून्य है। भारतीय सेना के पास मैरीटाइम पेट्रोल जेट की संख्या करीब उनचास है, जबकि pakistan के पास इसकी संख्या करीब ग्यारह है। दो हज़ार उन्नीस में आई एक रिपोर्ट के हिसाब से भारतीय नेवी ने एक्टिव पर्सनल की संख्या सड़सठ हजार दो सौ बावन और रिजर्व पर्सनल की संख्या करीब पिचहत्तर हजार है, जबकि pakistan navy के पास टोटल पर्सनल की संख्या करीब चौवन हजार है। इसके अलावा भारतीय नौसेना के पास आठ लैंडिंग शिप टैंक्स, एक एम्फीबियस ट्रांसपोर्ट डॉक है, जबकि pakistan के पास चौवन हाई स्पीड बोट्स और दो रिसर्च एंड सर्वे वेसल्स हैं। दो हज़ार बाईस में ही सिपरी की एक रिपोर्ट के हिसाब से भारत सबसे ज्यादा हथियार खरीदने वाले देशों में से सबसे ऊपर है। भारत ने अपना दो हज़ार बाईस तेईस के लिए अपना रक्षा बजट लगभग पांच लाख पच्चीस हजार एक सौ छियासठ करोड़ रखा है, जिसमें से नेवी के लिए केवल जहाजों और इक्विपमेंट्स ही खरीदने के लिए पैंतीस हजार चार सौ बावन करोड़ का बजट दिया गया है, जबकि पाकिस्तानी सरकार ने अपना रक्षा बजट दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए एक लाख सैंतीस हजार करोड़ रखा है। भारत सरकार का indian navy के लिए फ्यूचर प्लान।
दो हज़ार बीस इक्कीस में आई एक रिपोर्ट की मानी जाए तो indian navy के लिए लगभग नए तैंतालीस जहाज बनाए जा रहे हैं, जिनमें aircraft carrier, डिस्ट्रॉयर्स, फ्राइगेट्स और कॉर्वेट्स के अलावा और भी जहाज शामिल हैं। एक रिपोर्ट की माने तो भारतीय नौसेना लगभग चालीस नवल अनमैन्ड एरियल सिस्टम, छब्बीस कैरियर बेस्ड फाइटर्स, छह P eight I long range maritime reconnaissance aircraft खरीदने पर काम कर रही है। पाकिस्तानी सरकार का pakistan navy के लिए फ्यूचर प्लान। दो हज़ार बीस की एक रिपोर्ट के मुताबिक pakistan navy के लिए पाकिस्तानी सरकार ने चीन से चार चाइनीज फ्राइगेट्स और आठ submarines के लिए समझौता किया है। इसके अलावा भी पाकिस्तानी सरकार समय समय पर चीन से नेवी के लिए इक्विपमेंट्स खरीदती रहती है। अगर बात करें pakistan navy और भारतीय नेवी की टक्कर की तो उन्नीस सौ इकहत्तर में दोनों देशों की नेवी भिड़ी थी। भारतीय नेवी ने pakistan के कराची बंदरगाह पर हमले के लिए ऑपरेशन त्रिशूल चलाया था, जिसमें भारत के युद्धपोतों I N S Nipat, I N S Nirghat और I N S वीर ने केवल चार ही मिसाइलों में pakistan के P N S Khyber, P N S Shahjahan, P N S Muhafiz को तबाह कर pakistan को हरा दिया था। ये जीत भारतीय नौसेना को चार दिसंबर को मिली थी, इसलिए चार दिसंबर को हम सब भारतीय नौसेना दिवस के तौर पर मनाते हैं। एक तरह से देखा जाए तो भारतीय नौसेना के सामने पाकिस्तानी नौसेना कहीं नहीं टिकती, लेकिन हम सब भारतीय यही चाहते हैं कि हम अपनी नौसेना को ताकतवर बनाते रहें, लेकिन किसी भी देश से युद्ध की नौबत ना ही आए। आपको क्या लगता है कि क्या pakistan कभी भारत के आसपास भी आ पाएगा? हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें।